राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी मंगल में होंगे, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। नवरात्रि शीघ्र अतिशीघ्र आने वाले हैं, एक या दो दिन ही शेष बचे हैं, लेकिन नवरात्रों में आप माता रानी की पूजा अर्चना वंदना करते हो, उनको भिन्न भिन्न प्रकार का भोग लगाते हो। लेकिन आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि प्रथम दिन से लेकर नौ दिन तक, अर्थात पहले नवरात्रि से लेकर नौवें नवरात्रि तक अलग अलग माता का दिन होता है। पता ही आप लोगों को, नंबर शैलपुत्री का दिन होता है, ब्रह्मचारिणी का दिन होता है, कुष्मांडी का दिन होता है, का दिन होता है, कात्यायनी माता का दिन होता है, स्कंद माता का दिन होता है। मतलब प्रथम दिन से लेकर नौवें दिन तक अलग अलग माता का दिन होता है, लेकिन हम वही रिपीट करके भोग नित्य लगा देते हैं, वही रिपीट करके भोग नित्य लगाते थे। कोई कोई तो महाराज ऐसे लोग होते हैं जिनका जो स्वतः खाने का मन होगा वही भोग माता रानी को लगा देंगे। शास्त्र क्या कहते हैं? शास्त्र कहते हैं कि हर माता रानी की अपनी एक अलग चॉइस होती है, जैसे कि फूल की चॉइस होती है, वस्त्रों की चॉइस होती है, कपड़ों की चॉइस होती है, वैसे ही भोग में भी हर माता रानी को किस किस दिन किस किस चीज का भोग लगता है, ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आज मैं आपको, मैं कोई भी उपाय आपको ऐसा नहीं बताती जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो। मुझे लगता है कि मेरा यूट्यूब का पूरा परिवार है, तो हमारे परिवार को ज़्यादा, हमारे परिवार में बहुत हाई लेवल के व्यक्ति भी हैं, लो लेवल के व्यक्ति भी हैं, तो मैं उपाय ऐसे बताती हूँ कि सभी कर पाएँ। तो आज मैं भोग भी आपको ऐसे बताने जा रही हूँ जिसमें कुछ ज़्यादा अमाउंट खर्च नहीं होना है, बहुत रीजनेबल प्राइस में, इनफैक्ट आधी से ज़्यादा चीज़ें तो आपको घर पर ही उपलब्ध हो जाएंगी। आपको इनका भोग लगाना है और मतलब माता रानी की पूजा अर्चना सुबह सुबह की आपने वंदना कर दी, उसके बाद आपको इनका भोग लगाना है। सबसे पहले कौन सी माता का दिन होता है, जल्दी से बोलो। बोलिए शैलपुत्री मैया की जय। शैलपुत्री माता को गाय के घी का भोग लगता है। विशेष ध्यान दीजिए, ये नहीं कि आपने गाय के घी की जोत जला दी या फिर सब कुछ कर दिया, नहीं। शैलपुत्री माता जी को गाय के घी का भोग लगता है और फलों में अनार का भोग लगता है। इस बात का आपको ध्यान देना है, फलों में अनार का भोग लगता है और भोग में, भोग में किस चीज का, गाय के घी का भोग लगता है। नंबर दूसरा, दूसरा नवरात्रा किसका होता है? ब्रह्मचारिणी। बोलिए ब्रह्मचारिणी मैया की जय। ब्रह्मचारी माता को शक्कर का भोग लगता है, चाहे तो वो आप गुड़ का शक्कर ले सकते हो, चीनी का शक्कर ले सकते हो, मिश्री ले सकते हो, मतलब शक्कर कोई भी चीज का शक्कर आप ले सकते हो, शक्कर का भोग लगता है। गुड़ की शक्कर का भी भोग लगा सकते हो, चीनी का भी लगा सकते हो, मिश्री का भी लगा सकते हो, मिश्री का डला भी लगा सकते हो, भूरे का भी लगा सकते हो। और फलों की अगर हम बात कर लिए जाएं तो ब्रह्मचारिणी माता को फलों में सेब का भोग लगता है। तो दूसरे नवरात्रि में आपको शक्कर और सेब का भोग माता रानी को लगाना बहुत ज्यादा आवश्यक है। तीसरा नवरात्रा किसका है? बोलिए चंद्रघंटा मैया की जय। चंद्रघंटा मैया दूध की बड़ी शौकीन है, तो दूध से बने जो भी प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कि खोआ हो गया, खोए से बनी कोई भी मिठाई हो गई, इनका भोग लगता है। अर्थात दूध से बनी मिठाई का भोग लगेगा और इसका भोग लगता है, फलों में केले का भोग लगता है। तो तीसरे नवरात्र में आपको दूध से बनी कोई भी मिठाई और फलों में केले का भोग लगाना है। चौथा नवरात्र किसका है? बोलिए कुष्मांडा माता की जय। कुष्मांडा माता को मालपुए का भोग लगता है। आप मालपुआ बनाइए, उनको भोग लगाइए और फलों में उनको नाशपाती का भोग लगता है। तो आपको विशेष ध्यान देना है कि चौथे नवरात्रों में आपको मालपुआ और नाशपाती का भोग लगाना है। पंचम नवरात्रा किसका है? पंचम नवरात्र आता है स्कंद माता का। बोलिए स्कंद मैया की जय। स्कंद माता को ड्राई फ्रूट्स का भोग लगता है। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके घर पे अवेलेबल है, आप वो ड्राई फ्रूट्स का भोग लगा सकते हैं। और फलों में आपको किसका भोग लगाना है? केले का भोग लगाना है, अंगूर का भोग लगाना है। अर्थात पंचम नवरात्रि में आपको केले, फलों में केले और अंगूर का भोग लगाना है और भोग में ड्राई फ्रूट्स का भोग लगाना है। चलिए अब बात कर लेते हैं षष्ठम नवरात्रि की। षष्ठम नवरात्रि किसकी है? माँ कात्यायनी माता की। बहुत ज्यादा सभी की फेवरेट होती है कात्यायनी माता। कात्यायनी माता वो है गोपियों ने जिनको पाने, गोपियों ने कन्हैया को पाने के लिए जिन माता से प्रार्थना करी थी, हर कार्तिक पूर्णिमा पे, कार्तिक के महीने पे वो यमुना जी में स्नान करती थी, फिर कात्यायनी माता के मंदिर जाती थी, कहती थी हमें कन्हैया की प्राप्ति करा दो। रुक्मणी ने, रुक्मणी मैया ने विवाह से पूर्व कात्यायनी माता की पूजा करी थी। माँ गौरी ने विवाह से पूर्व कात्यायनी माता की पूजा करी थी। तो कात्यायनी माता की पूजा अगर कुंवारी लड़कियां करें तो बहुत अच्छा फलदायी फल मिलता है। लेकिन कात्यायनी मैया को भोग में क्या पसंद है? तो कात्यायनी मैया को भोग में शहद बहुत ज्यादा पसंद है। कात्यायनी माता को शहद का भोग लगता है। और अगर हम फलों की बात कर ले तो फलों में अमरूद का भोग लगता है। तो आपको छठे नवरात्रि में शहद का भोग लगाना है और फलों में अमरूद का भोग लगाना का। बात कर लेते हैं सातवें नवरात्रि की। और सातवां नवरात्र किसका है? माँ कालरात्रि। बोलिए काली मैया की जय। काली मैया को गुड़ का भोग लगता है। हमेशा ध्यान रखिए, जो गुड़ होता है वो काली मैया को अत्यधिक प्रिय होता है। गुड़ का भोग लगता है। फलों में चीकू का भोग लगता है। माँ काली को चीकू अत्यधिक प्रिय होता है, इसलिए फलों में चीकू का भोग और वैसे गुड़ का भोग। तो आपको सातवें नवरात्र में किसका भोग लगाना है? गुड़ और चीकू का भोग। <clears throat> अष्टम नवरात्रि की बात कर लेते हैं। अष्टम नवरात्र किसका है? माँ गौरी का। बोलिए महागौरी मैया की जय। महागौरी को नारियल का भोग लगता है। आप सूखा नारियल, घीरा नारियल, व्हाटएवर नारियल पानी, इन सभी चीजों का भोग लगा सकते हो। और जो फल है, फलों में शरीफा का भोग लगता है। माँ गौरी को शरीफा बहुत ज्यादा प्रिय होता है, इसलिए फलों में शरीफा का भोग लगता है। नौवा नवरात्रा किसका है? नौवा नवरात्र है रिद्धि दात्री का। बोलिए माँ रिद्धि दात्री की जय। नौवे नवरात्र में आपको माता रानी को भोग में तिल का भोग लगाना है और फ्रूट्स में संतरे का भोग लगाना है। तो नौवे नवरात्र में किसका भोग लगेगा? फलों में संतरा और भोग में तिल का भोग अति और अति आवश्यक है। अगर आप ये सब ना कर पाएंगे दीदी हम तो भूल जाएंगे, वैसे तो मैं आप लोगों से चाहूंगी कि इसमें मैंने कोई बड़ा हाथी का पाँव नहीं बताया, बहुत ही मामूली चीजें बताई हैं, आप डेली इनका भोग लगाइए। लेकिन अगर आप डेली इनका भोग नहीं लगा पा रहे हो, भूल रहे हो, तो डेली आपको एक अनार का भोग तो अवश्य लगाना है। माता रानी का फेवरेट फल अनार, फेवरेट फूल गुड़हल, फेवरेट जो इत्र, जो कहते हैं कि माता रानी को जो सा इत्र अपनी तरफ खींचता है, कौन है, कौन सा है? गुलाब का। माता रानी को सबसे प्रिय जिसकी खुशबू लगती है वो क्या है? कपूर। माता रानी का फेवरेट रंग लाल। तो इन चीजों को याद रखिए कि अगर इन सब में आप किसी का भी भोग नहीं लगा सकते तो एक गुड़हल के फूल को माता रानी को समर्पित कीजिए और फूल को समर्पित करने के बाद अनार का भोग अवश्य और अवश्य लगाइए। प्रंचा पांच तरीके के मेवा, पंच मेवा इकट्ठे कर लीजिए, डेली पंच मेवा का भोग लगाइए। एक बार मैं आपको इन शॉर्ट में और बता देती हूँ कि इनका भोग लगाने से किस चीज की प्राप्ति है कि माँ शैलपुत्री को अगर गाय के घी का भोग लगाया जाए तो हर हमें हर प्रकार के रोगों से छुटकारा मिलता है। इसलिए माँ शैलपुत्री को गाय के घी के भो, भोग की बहुत ज्यादा मान्यता है। माँ ब्रह्मचारिणी को अगर आप शक्कर पंचामृत का भोग लगाएंगे तो ऐसा बोला जाता है कि उस व्यक्ति की आयु लंबी होती है और वो शक्कर की तरह मीठा होता हुआ चला जाता है। इसलिए अगर किसी ने आपसे बोला है आप बहुत बीमार रहते हो, आपकी आयु बहुत क्षीण है, तो माँ शैलपुत्री को शक्कर या पंचामृत का भोग अवश्य लगाइए। तीसरी माता जिनके बारे में बात कर लेते हैं, चंद्रघंटा माता को दूध से बनी हुई मिठाई का भोग और मेवे का भोग लगाया जाता है। कहते हैं मेवा जो होता है वो रिच भोग में आता है, मतलब रिच फूड जिसे बोलते हैं, रिच फूड। तो जो मेवा होता है, मेवे अर्थात ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वो रिच फूड में आते हैं। तो कहते हैं अगर आप माँ चंद्र घंटा को ड्राई फ्रूट्स या दूध से बनी मिठाई का भोग लगाते हो तो आपके पास धन संपदा वैभव आती है, आपके पास किसी भी चीज की कोई भी कमी नहीं रहती है। माँ कुष्मांडा चौथा दिन होता है, माँ कुष्मांडा को कहते हैं, माँ कुष्मांडा को अगर मालपुए का भोग लगा देना चाहिए और मालपुए को दान भी करना चाहिए। उस दिन क्या होता है, मालपुए का भोग लगाने से और दान लगाने से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनकी बुद्धि प्रबल होती है, आपका बुध ग्रह स्ट्रांग होता है। अगर आप कवि हो, एस्ट्रोलॉजर हो, यूट्यूबर हो, वकील हो, डॉक्टर हो, अर्थात पढ़ा एंकर हो, म्यूजिशियन हो, पढ़ाई से रिलेटेड जो भी चीज़ है उनको मालपुए का भोग जरूर और जरूर लगाना चाहिए माँ कुष्मांडा को।
माँ स्कंद माता जो पांचवा दिन होता है, उनको केले का भोग, ड्राई फ्रूट्स का भोग ज़रूर और ज़रूर लगाना चाहिए। जिनकी नौकरी नहीं लगी है, वो स्कंद माता की पूजा अर्चना वंदना करे, शारीरिक कष्ट भी दूर होएगा। माँ कात्यायनी जिनका छठा नवरात्रा होता है, कहते हैं कि माँ कात्यायनी को मीठे पान का भी भोग लगा, पान में शहद डालकर अगर आप भोग लगाते हो तो अगर आप चाहते हो आपकी ब्यूटी हो, चेहरे पे तेज हो, लोग आपकी तरफ़ आकर्षित हो, आपका ओरा क्लीन हो, तो माँ कात्यायनी को इसका भोग अवश्य लगाना चाहिए। सातवां दिन होता है माँ काल रात्रि का। माँ काल रात्रि को गुड़ और गुड़ से बनी चीजों का भोग लगाया जाता है। कहते हैं इससे हमारे घर की सारी नेगेटिविटी दूर होती है, घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। किसी भी प्रकार का जादू टोना पूरे साल आपके पास छू भी नहीं सकता अगर आपने माँ काली को गुड़ का भोग लगा दिया और फलों में चीकू का भोग लगा दिया। आठवें नवरात्रि की बात कर लेते हैं। आठवां नवरात्रा महागौरी का होता है। उस दिन उनको नारियल का भोग लगाया जाता है। कहते हैं जो नारियल होता है, नारियल और जो केला है, ये फ्रूट्स में दो चीजें ऐसी होती हैं जो किसी भी प्रकार से झूठी नहीं होती है। नारियल हमेशा इच्छा पूर्ति के लिए माता रानी को दिया जाता है। आप कोई भी अपनी इच्छा मांगकर माता रानी को नारियल का भोग लगाइए। नारियल का भोग लगाने के बाद साथ आपकी मन की जो भी इच्छा है वो पूर्ण होती है। नौवां दिन होता है माँ का भोग लगाया जाता है, कन्या भोग किया जाता है, कन्या भोजन किया जाता है, दिन कन्या पूजन किया जाता है। साथ ही के साथ उस कन्या पूजन में जब आप हलवा बना रहे हो तो उसमें आप तिल भी डाल दीजिए। इससे क्या होगा, आपका धन, यश, वैभव, आपका नवरात्रि का जो व्रत है वो संपूर्ण माना जाएगा। कैसी लगती है आपको मेरी वीडियो? अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल हरीबोल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे, हरे कृष्णा, हरे।